नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। साथियों, UPPCS 2021 में अलग अलग कितनी पोस्ट हैं, इस विषय पर बहुत से बच्चों का कमेंट आ रहा था। देखिए, आज की वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाली है। देखिए, आज की ये खबर है 6 फरवरी 2021 का न्यूज़पेपर है अमर उजाला प्रयागराज का। इसमें लिखा है, युवाओं के एसडीएम बनने की उम्मीद को लगा झटका, आयोग को नहीं मिला अधियाचन। 2021 में जो UPPCS का फॉर्म निकला है ये, जिसके 5 फरवरी से ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, उसमें एसडीएम का पद अभी तक नहीं है, आयोग को अधियाचन नहीं मिला इसका। डिप्टी एसपी के 16 पद हैं, डीएसपी के, बीडीओ के 30 पद हैं। सबसे अधिक पद प्रधानाचार्य के दो सौ बानवे पद हैं। देखिए, ये PCS की पोस्ट नहीं है प्रधानाचार्य, निम्न स्तर की पोस्ट है PCS के हिसाब से, और सबसे अधिक पद इसी के हैं इसमें दो सौ बानवे, लगभग तीन सौ पद मान लीजिए आप, चार सौ पदों पर ये विज्ञापन आया है और लगभग तीन सौ के आसपास प्रधानाचार्य की पोस्ट है इसमें, जिसे आप एक PCS स्तर के ऑफिसर आप प्रधानाचार्य को नहीं कह सकते। राजकीय इंटर कॉलेज में प्रधानाचार्य होते हैं ये। बीएसए और डीआईओएस फिर भी समझ में आता है, लेकिन प्रधानाचार्य को PCS में रखना, चलो जैसी सरकार की मंशा है। एसडीएम के, लेकिन ये 400 पदों पर जो विज्ञापन आया है, मैं आपको कल भी वीडियो में बताया था कि ये बढ़कर 600-700 के आसपास हो जाएगा, 600 से प्लस पोस्टें हो जाएंगी। आपको पता होगा कि 2019 में भी पोस्ट बढ़ी थी, फिर 2020 में भी पोस्ट बढ़ी है। 200 पोस्टों पर विज्ञापन जारी हुआ था 2020 का, और बढ़कर शायद साढ़े चार सौ या चार सौ पिछहत्तर के आसपास हो गई थी। तो इस बार भी ये 700 चुनावी वर्ष कह लीजिए आप या कुछ भी कह लीजिए, ये बढ़कर सात सौ, सात सौ के आसपास हो जाएंगी पोस्ट। एसडीएम के विज्ञापन भी, एसडीएम का अधियाचन भी मिल, मिलेगा ज़रूर। चलिए इस खबर को देख लेते हैं। देखिए, सम्मिलित राज्य पर अवर अधीनस्थ सेवा PCS परीक्षा 2021 और सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी परीक्षा 2021 के लिए शनिवार से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई। PCS के 400 पदों पर भर्ती होनी है, लेकिन इसमें एसडीएम का कोई पद शामिल नहीं है। आयोग के अफसरों को उम्मीद है कि एसडीएम समेत कई अन्य पदों को अधियाचन भी आयोग को जल्द मिल सकता है। ऐसे पदों को PCS 2021 में शामिल कर लिया जाएगा। देखिए, मैं आपको बता चुका हूँ, एसडीएम के पद आएंगे और कई और पदों पर अधियाचन आएगा, तो आपके पद 400 से बढ़कर 700 के आसपास हो, होंगे।
देखिए, PCS 2021 और एसीएफ आरएफओ 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि 5 मार्च और ऑनलाइन परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि 2 मार्च निर्धारित की गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी को अब तक एसीएफ और आरएफओ के 15 पद, PCS के तकरीबन 400 पदों का अधियाचन मिला है। हालांकि इसमें SDM का कोई पद शामिल नहीं है। यूपीपीएससी के मीडिया प्रभारी पुष्कर श्रीवास्तव के अनुसार आयोग को राजकीय इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य के सर्वाधिक दो सौ बानवे पदों का अधियाचन मिला है। इसके अलावा डिप्टी एसपी के 16 पद, खंड विकास अधिकारी यानी बीडीओ के 30 पद, ARTO के चार चार पद, औद्योगिक विकास वित्त एवं लेखाधिकारी के छः पदों समेत कई पदों का अधियाचन मिला है। हालांकि इस परीक्षा में पदों की संख्या बढ़ना तय माना जा रहा है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। देखिए ये हालांकि इस परीक्षा में पदों की संख्या बढ़ना तय माना जा रहा है। PCS और एसीएफ आरएफओ पर प्रारंभिक परीक्षा आयोग के कैलेंडर में 13 जून को प्रस्तावित है। नियम है कि प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित होने तक 13 जून को आपका प्री है, इसका परिणाम जब आएगा, इसका परिणाम आने से पहले पहले, यानी प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट आने से पहले पहले जो अधियाचन प्राप्त हो जाता है वो उस परीक्षा में जोड़ लिया जाता है। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा कि प्रारंभिक परीक्षा में जितने पद हैं यानी 400 पद हैं, तो उसके 13 गुना बच्चे क्वालिफाई करने होते हैं, और यदि अधियाचन मिल जाएगा, पद 700 हो गए तो उसके 13 गुना बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे, इसलिए उन्हें भर्ती में शामिल कर लिया जाता है। ऐसे में आयोग के पास कम से कम छः माह का वक्त है, तो छः महीने में देखिए ये बढ़कर 700 के आसपास हो जाएगी पदों की संख्या, क्योंकि सरकार चुनावी वर्ष में कोई मौका नहीं छोड़ती है। अफसरों को उम्मीद है कि प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित होने तक SDM के साथ कई अन्य पदों का भी अधियाचन मिलेगा और पदों की संख्या बढ़ेगी। पिछले कुछ वर्षों में PCS परीक्षा के लिए जितनी परीक्षाएं हुई उनमें भी विज्ञापन जारी होने से लेकर प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित होने तक आयोग को कई नए पदों का अधियाचन मिला। देखिए मैं आपको बता चुका हूँ 2019 में काफ़ी पद पड़े थे बीडीओ और नायब तहसीलदार के। उसके बाद 2020 में भी अधियाचन बाद में मिला तो बाद में पद बढ़े। इस बार भी 400 से बढ़कर ये 700 हो सकता है या 800 के आसपास भी पहुंच जाए। ये पद आपका प्री का रिजल्ट आते आते 800 के पास भी पहुंच सकता है। आपको पता होगा कि अभी तक की सबसे बड़ी भर्ती 2018 में हुई थी, सबसे अधिक पोस्ट थी इसमें, शायद 900 के आसपास थी, 900 कुछ। उतने पद भी हो सकते हैं इसमें इस बार, तो आप चिंता मत कीजिए। देखिए फ़िलहाल डिप्टी एसपी के 16 पद हैं, बीडीओ के 30 पद हैं और एआरटीओ के 4 पद हैं। ये पद ही पीसीएस के लायक हैं। बाकी ये प्रधानाचार्य भी इन्होंने पीसीएस में डाल दिया है कई साल से। तो धन्यवाद दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल फास्ट Study Planner को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।